और मेरे भाई क्या हाल चाल, कैसी हो बहन? कितना उखाड़ रहे हो? प्राइड फील कर रहे हो? कर रहे हो? 90 परसेंट ऑफ प्राइड क्या तुम्हारी आ रही है क्योंकि तुमने आज सुबह से लेकर शाम तक जितना भी टाइम हो गया, तुम्हारे जितने भी गोल्स हैं उनके प्रति तुमने बहुत कुछ उखाड़ा है, या फिर बहुत सारी नॉलेज का तुमने सेवन किया है। यूट्यूब वीडियो से नहीं, अरे मैंने यूट्यूब वीडियोस देखे बहुत ज्यादा जियो पॉलिटिक्स और इस पे और इस पे पॉडकास्ट देख लिया, मेरे को बहुत नॉलेज का सेवन हो गया। चार दिन में सब वाइप आउट हो जाएगा, कुछ नहीं बचने वाला। चार दिन पहले क्या देखा था याद है कुछ? घंटा कुछ याद नहीं है तुमको। एक्चुअल में बैठ के पुस्तक खोल, आर्टिकल खोल के या फिर कोई जर्नल खोल के, अगर वो किया तो बहुत बढ़िया बात है, अगर वर्कआउट किया तो बहुत बढ़िया बात है। अपने लिए जो भी चीजें करी जो कि तुम्हें बेहतर बना रही हैं, स्ट्रॉन्ग बना रही हैं, बहुत बढ़िया बात है, क्योंकि इंडिविजुअल पावर इससे आती है। कलेक्टिव पावर का एग्जांपल दें, फाड़ के हाथ में रख दिया है Maldives गवर्नमेंट के तुम्हारे तीन मिनिस्टर्स को उन्होंने सैक कर दिया जो कि बकलोली किए थे जिन्होंने भी। उसके अलावा आठ हजार से समथिंग बुकिंग्स कैंसिल हुई हैं इंडिया से। सोचो एक दिन में पता नहीं कितने लोग जाने वाले थे, कितना भयंकर लेवल पे रेवेन्यू हम घुसड़ने वाले थे उस कंट्री में। और इसी बात पे रेवेन्यू और इस कंट्री के बारे में इसमें सेकंड वीडियो बना रहा हूँ, मुझे एक छोटी सी बात करनी है जो आगे आने वाली है, तो देखते रहना, बहुत इंपॉर्टेंट बात है वो। नौ हजार आठ हजार लोगों ने तुम्हारी बुकिंग करा रखी थी एक दिन में उन्होंने कैंसिल करी है, यानी कि पूरे साल में पता नहीं कितनी ज्यादा बुकिंग होती होंगी। पहली चीज। दूसरी, तुम जहां कहाँ रहे थे तुम्हें कभी कुछ पता ही नहीं था जियोपॉलिटिकली। मैंने पता इस सारी चीजों पे कभी बात नहीं करी, बट मेरा हमेशा से मन था बात करने का। जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरा एक बहुत बड़ा पर्सनल वो है कि मैं जिंदगी में कभी दुबई नहीं जाऊंगा, एटलीस्ट मैं मेंटेन करता हूँ, मैं नहीं जाऊंगा। अगर मुझे बहुत मजबूरन कुछ हुआ जाना पड़ा वो अलग चीज हो गई, बट मैं ये नहीं कि मेरी जिंदगी में अगर मेरे को लोकेशन कौन सी कौन सी घूमना चाहोगे तो दुबई उसमें आता है। क्यों? क्योंकि भाई हमारे देशवासियों के प्रति मैंने इतना ट्रीटमेंट इतना ज्यादा पढ़ रखा है, वो इतना खतरनाक दिल दहला देने वाली चीज है कि किसी का बच्चा, किसी का भाई, किसी के कोई भी उसके साथ पासपोर्ट छीन लिया गया, उसके साथ ऐसा व्यवहार हो रहा है, वो मेरे देशवासी है भाई, ऑलमोस्ट स्लेवरी हो रही है। तभी मुंह फाड़ के इस देश में इतना ज्यादा भयंकर लेवल पे लोग दुबई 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 करते रहते हैं, क्योंकि दो कौड़ी के इन्फ्लुएंसर्स वो बैठ के पैसा खा के बैठते हुए, उनकी गवर्नमेंट का प्रोग्राम है ये, ठीक है, उनको पैसा खिलाया जाता है और फिर उनको आ जाता है भाव को बैठ के दुबई के बारे में बहुत बड़ी वाह वाही करो। उसमें बहुत सारे वीडियोस बने हुए तुम्हें मिल जाएंगे कि यहाँ पे एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है Maldives, और यहाँ पे लेके लोग चौड़े हो गए और बहुत खुश हो रहे हैं। बट बिड़ू तुम्हारे देशवासियों के साथ ही तुम्हारे साथ ही बहुत बुरा व्यवहार हो रहा है दूसरी जगहों पर भी। ये तो पांच लाख लोगों का कंट्री है या आइलैंड है, तुम बात करो साउथ कोरिया का, यार उनका व्यवहार भी तो इतना खराब है, दो कौड़ी की तरह व्यवहार करते हैं भारतीयों से। हम लोग उस तरह का इंपैक्ट हम क्रिएट ही नहीं कर पाए। इस लेवल पे बॉयकॉट मारना चाहिए कि भाई किसी इंसान की गंदगी, किसी इंसान की बदतमीजी एक्सपोज करो, तमाचा मारो। और मैं एक चीज बताता हूं, सेम चीज हमारे साथ भी होना चाहिए अगर हम करें तो, बिल्कुल जेन्युइन बात है। अपने अंदर के एलिमेंट्स को भी क्लीन करो, अपने नालियों को भी क्लीन करो, ताकि जो बाहर का इंसान आए वो भी सेम बात हमारे बारे में ना कहे। लेकिन भाई साउथ कोरिया में वहां पे तुम्हारा क्लियरली भोसड़ी के ओपन रेसिज्म है वहां, लेकिन लोगों की अभी भी आवाज नहीं उठ रही। कितने लोगों ने वीडियो बना दिए, कुछ नहीं, हम बैठे हैं चौड़े, हा, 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 अभी मौका मिला, आधे आधे लोग भोसड़ी के चार मग्गा पानी डाल के नहा के भोसड़ी के पहुंच जाओगे कपड़े पहन के। सेम चीज दुबई हो गया। दुबई का तुम्हारे भाई इतना टाइम से पता है कितना बुरा हाल है, भारतीयों के साथ ऐसा ट्रीटमेंट होता है, ये होता है, बट लेकिन आई तुम लोगों को पता है जो उनका प्रेसिडेंट है वो लिटरली इलेक्ट हुआ है सेंटिमेंट इंडिया आउट से, जो करंट स्टैंडिंग तुम्हारे इस वक्त का सिटिंग कह लो प्रेसिडेंट है Maldives का। जिस इंसान की पूरी स्लोगन थी कि इंडिया को बाहर निकालो हमारे देश से, कि इंडिया का मिलिट्री प्रेजेंस है, पहला पॉइंट था। दूसरा, वो उसको पूरा पूरा डिपेंडेंसी इंडिया से हटा के उसको एक्चुअली वो प्रो चाइना इंसान है, तो उसको जितनी ट्रेड डील्स करी उसने करी भी है उसके बाद इलेक्शन के बाद से दबा के चाइना से लीन कर रहा है, चाइना से ट्रेड डील कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, और इंडिया से हटाना चाहता है। तो अगर उसका प्रेसिडेंट भाई अपने आप को इलेक्शन में इंडिया आउट करके कर रहा है और तुम उसको सबसे बड़ी डेस्टिनेशन बना के बैठे हो, तो ये मूर्खता का वो नहीं है प्रमाण। सेम चीज तुम्हारे देशवासियों के साथ दुबई में क्या हो रहा है, बदतमीजी और बदसलूकी भोसड़ी के तुम्हें प्रॉब्लम ही नहीं है उससे। तुम्हारे देशवासी, तुम्हारे एक भाई के साथ भी कुछ भी हो रहा हो, मुझे फर्क ही नहीं पड़ता कुछ भी हो। अबे तुम्हारा भारतीय एक पासपोर्ट होना, सिटीजनशिप होना कि एक वो नहीं चाहिए, वो तो अगर भावना ही नहीं है तुम्हारे अंदर तो तुम किसी के लिए खड़ा नहीं हो पाओगे। कि एक दिन तुम होकर तुम्हारे लिए कोई खड़ा नहीं होगा। सिमिलरली जैसे आज कोई दूसरा खड़ा हुआ है जिसके लिए तुम खड़े नहीं हो रहे हो। सेम चीज साउथ कोरिया में भोसड़ी के रेसिज्म हो रहा है, कोई खड़ा ही नहीं है, बैठे हैं मस्ती में, अरे चल रहा है चलने दो। अरे सोशल मीडिया पर जितनी तुमने अभी यहाँ गांड मारी, जितने सेलिब्रिटीज खड़े हो गए, जब सबकी गांड में आग लग गई, वहाँ नहीं लगती सबकी। तुम्हारे आई थिंक पीएम मोदी तुम्हारे कनेक्टेड थे यहाँ पे, उनकी डायरेक्ट इंसल्ट है। लेकिन एक बेसिक भारतीय नागरिक है होने में, बीइंग में, हिंदू फिलोसफी के पॉइंट ऑफ व्यू से देख लो, सेम ही है ना, एक ही मिट्टी के बने हैं क्या, हम उसका दर्जा क्या कम है क्या दुनिया में? एक चीज समझना, कई कई बार क्या होता है, कुछ मोमेंट्स होते हैं जो रिवील करते हैं एक बहुत large truth. May be Indians जो अपने आप को समझते हैं इंफीरियर, मे बी अब वो जरूरत नहीं है कैरी ऑन करने की। तुम अगर स्लेव ट्रेड एक्सेप्ट कर रहे हो अपने नागरिकों की, तो तुम इंफीरियोरिटी एक्सेप्ट कर रहे हो। गवर्नमेंट, कलेक्टिव, इंडिविजुअल, तीनों लेवल पे मैं बात कर रहा हूं। कैसे हम अपने नागरिकों के साथ ऐसा प्रोसिक्यूशन टॉलरेट कर रहे हैं गवर्नमेंटल लेवल पे, कलेक्टिव यानी कि सोशल लेवल पे हम सबकी बात भी आती है कि हम सब भी आवाज उठाएँ, और इंडिविजुअल लेवल पे तुम्हारी भी बात आती है कि हाँ कुछ लेवल का तो उस पर हम कहें कि निंदा करें उसकी, यार ये गलत है, और मे बी मेरा डिसीजन है कि मैं नहीं जाऊँगा, दुनिया भर घूम लेंगे, दुनिया अपनी भाई पृथ्वी है, सृष्टि है, घूमेंगे सृष्टि में, लेकिन भाई ऐसी जगहों पे नहीं घूमेंगे मे बी जहाँ पे इज्जत नहीं है यार, भाड़ में जाओ। मे बी ऐसी डिस्कशंस, कॉन्वर्सेशंस हम चालू रखेंगे और हम ऐसे एपिसोड्स में जैसे एपिसोड खत्म होता है और हमें हल्का सा कैथार्सिस मिलता है, हम भूल नहीं जाएँगे। मिल रहा है कि इंडिया की पावर क्या है, ये है वो है, and, and it makes us feel better, and हम फिर मूव ऑन कर जाते हैं और हम वापस वो फिर साइकिल कंटिन्यू रहती है, क्योंकि अभी क्या हुआ, एक छोटा सा करेक्शन हुआ लेकिन एटीट्यूड चेंज नहीं हुआ है। तुम्हें अगर एटीट्यूड चेंज लाना है तो तुम्हें छोटी सी एक प्रोटेस्ट में या वॉर में कंटिन्यू रहना है जहाँ पे तुम्हारी कॉग्निटिव एनर्जी कुछ नहीं जा रही। तुम काम करते रहो, तुम खूब ताकतवर बनो, तुम खूब भयंकर लेवल पे बलवान ताकतवर बाहुबली बनो भाई। इंडिविजुअल लेवल पे इंडिविजुअल रिप्रेजेंटेटिव हो तुम इस देश के, वो तो तुम्हारा धर्म बनता है। कॉन्शियसली, सोशली जो कॉन्शियसनेस होती है उसमें भी तुम इतनी ज्यादा अंडरस्टैंडिंग लाओ कि तुम खड़े हो अच्छी चीजों के लिए, सही चीजों के लिए, फॉर द राइट थिंग्स। ये नहीं कि तुम अनअवेयर हो कि वहाँ पे जिसकी गवर्नमेंट ने इंडिया आउट करके तुम्हारे को इलेक्ट हुआ है वहाँ का प्रेसिडेंट, वहाँ पे सबसे ज्यादा हम खुद ही जाके बैठ के उनको पैसा दे के आ रहे हैं गधे की तरह। तो बताओ गधा कौन हुआ? बाकी भाई अगर तुमसे काम नहीं होता, फटी रहती है, परेशान रहते हो, नहीं हो रहा डिसिप्लिन, कैसे करें, एक साइकिल क्रिएट करना है भाई, मैनेजमेंट कर लेते हैं, लेकिन भाई एक दिन हो जाता है काम, आगे नहीं होता। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है लोगों की। कोई भी तुम्हारी प्रॉब्लम है डिसिप्लिन की, चीथड़े उड़ा देने की, ताकतवर बनने की, पूरा holistic सिस्टम है ATTACK MODE. भरी हुई है टेम्पलेट्स, ऑप्शंस है तुम्हारे पास दबा के प्रोडक्टिविटी टूल्स को यूज करने के। ये करना, ये करो, ये वाला करना है तो वाला करो। अलग अलग टूल्स हैं, बहुत तरह से दे रखे हैं नोशंस के अंदर, इजी टू यूज, प्रैक्टिकल, और तुमसे काम करवा के ही छोड़ेंगे अगर यूज कर रहे हो तो। तहस नहस कर देंगे आलस को। और ये जरूरी है, अगर तुम अपने अंदर गर्व महसूस करना चाहते हो अपने होने के लिए, तो तुम्हें अचीव करना पड़ेगा, तुम्हें ताकतवर बनना पड़ेगा। और ताकत आती है डिसिप्लिन्ड काम से, सिस्टमैटिक काम से, विल पावर से नहीं। विल पावर सिर्फ तुम्हें दो दिन के लिए हो सकता है काम करवा दे। सिस्टम होता है जो कि टाइम आफ्टर टाइम तुम्हारी सेल्फ एफिकेसी बढ़ाता चला जाता है। तो काम करो। दस हजार लोग अगर हैं, मैं बार बार बोल रहा हूं बात, दस हजार लोग अगर खतरनाक लेवल पे काम कर रहे हैं देश पे, और अगर चीथड़े उड़ा रहे हैं, तो बहुत बड़ा इंपैक्ट क्रिएट करते हैं। मेरे को कुल मिला के दस हजार लोग चाहिए, दस हजार कायदे से काम करने वाले लोग, दिमाग से भयंकर तेज और कायदे लेवल से aware, socially aware, also self aware. I hope तुम्हें ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा। नीचे लिखो कमेंट्स में भाई क्या तुम्हारे व्यूज हैं, क्योंकि इस कॉन्वर्सेशन को मैं काइंड ऑफ यूज कर रहा हूं दूसरी जगहों पे भी जाने की। साउथ कोरिया जैसे बहुत बड़ा एग्जांपल हो गया, दुबई जब अभी तक कोई कॉन्वर्सेशन ही नहीं चल रही थी उसके अराउंड, बट मैं चाहता हूं यार चलनी चाहिए, क्यों नहीं चलनी चाहिए।